असलाम आलेकुम फ्रेंट इरिक्सा मोटर रिपेरिंग का वीडियो मेरी चैनल में है लेकिन कुछ भाईयों ने कॉमेंट किया था कि सर इरिक्सा का जो मोटर के अंदर व्यारिंग लगा हुआ रहता है उसको किस तरह से निकालना है और किस तरह से उस्वेश चेंज करते हैं उसका वीडियो बनाई है और कुछ भाईयों praक्सा कि स्वेयोमोटर की स्वेशser निकालना है उसका वीडियों बनाई है तो चैनल में इस तार्म से ख़बेर है उसका उसका जाप shortest हुआ और बीच में उसका hole रह जाता है तो उसमें मैं इसको रखके आराम से निकल लेता हूँ लेकिन इसका निकलने का भी कई तरीका है अगर आपका साफ्ट जो है वो अच्छा है जो bearing है वो खराफ हो चुगा है इस हालत में देखिए ये जो साफ्ट है उसका उपपर एक लकडी का टुकरा रखके उस लकडी के टुकरे के उपपर मारना है तो अगर इस तरह साफ्ट डाइरेक मारोगे तो इसका जो साफ्ट है वो खराफ हो जाएगा साफ्ट का एक तरफ जो है वो खराफ हो जाएगा तो मैं इसका जो साफ्ट है वो सही है इसलिए मैं ऐसे मार रहा हूँ इसके उपर दिखे एक लगड़ी का टुकरा ले लिया और मैं उसके उपर मार रहा हूँ तो यह जो लगड़ी है यह बहुत बड़ा है आप चाहे तो छोटा ले सकते हो और यह थोड़ा कमजोर है आप चाहे तो थोड़ा ताकत वाला लगड़ी ले सकते हो अच्छा वाला तो इसमें आराम से निकल जाएगा और अगर आपका साफ्ट कराफ है तो यह लगड़ी ले अब इसका ब्यारिंग किस तरह से निकलना है वो भी दिखा देता हूं कि काफी भाई ने कॉमेंट किया था कि ब्यारिंग किस तरह से निकलना है लेकिन इसका ब्यारिंग जो है वो निकलना बहुत इजी है देखिए इस साफ्ट से हम ब्यारिंग को निकल देंगे तो तो वो भी मैं दिखा दूंगा आपको तो दीखिए मोटर का जो पिछे की तरफ ब्यारीं है वो भी चेंज कर लेता हूं उससे पहले देखिए यह वाइल सिल लगा हुआ है तो पहले वाइल सिल को निकल लिया अब देखिए यहां पे ब्यारीं है तो वाइल सिल के निकलने के बाद ही यहां पे आप मार सकते हो नहीं तो वाल सिल खराब हो जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं आप यहां पे भी थोड़ा सा मारोगे तो वह निकल जाएगा देखिए उसी साफ्ट से मैं मार रहा हूँ तो यह ऐसे ही निकल जाएगा आप चाहे तो दुसरा कुछ भी ले सकते ह लेकिन इसको मानने में ज़यादा पेसा नहीं लगता है मैं इसलिए saft को यूस कर रहा हूँ तो देखें ये वाला Bearing भी निकल गया तो इसी तरह से आप अराम से निकल सकते हो saft को भी और Bearing को भी तो देखें इसका Bearing भी निकल गया और saft भी निकल गया तो चलिए मैं ब्यारिंग को चेंज कर देता हूँ जब भी आप साप्ट को खुलोगे तो जितना भी हो साप्ट को भी चेंज कर देना क्योंकि ब्यारिंग के वेज़े से भी आवाज बहुत खराब होता है तो चलिए इसको किस तरह से डालना है अंदर भो भी दिखा देता हूँ इसको आराम से इस तरह से बीठा कि हातुरे से मारू जाएगा यह अपने जागा पिर आराम से बैठ जाता है तो दिखिए इसका जो ब्यारिंग है पहले मैं इसको लगा लेता हूँ और ये जो काम है हड़बड़ी का काम नहीं है आराम से कीजीगा नहीं तो अगर ये टूट गया जो प्लेट है ये तो फिर आपको नहीं मिलेगा फिर तो दिखिए अब मैं साफ्ट को लगाने वाला हूँ उससे पहले साफ्ट में थोड़ा सा जो ग्यार ओयल है उसको लगा देता हूँ अगर यहाँ पे थोड़ा ग्यार ओयल लगा दिया तो ये चिकना हो जाएगा और आराम से ये अंदर चला जाएगा मैं ज्यादा तर इसमें हाथोड़ा नहीं मारता हूँ ऐसे ही इसको डाल देता हूँ अंदर इसलिए मैं दिखा रहा हूँ आपको तो देखिए यहाँ पे ग्यार ओयल डाल दिया थोड़ा आप इसको किस तरह से डालना है वो दिखा देता हूँ इस तरह से इसको डाल के यहां पे ऐसे दिखिए इस तरह से डालता हूं अंदर थोड़ा फिर ऐसा मारता हूं तो यह आराम से निकल जाता है तो चलिए इसका अंदर डाल के दिखाता हूं आपको तो दिखिए जो ब्यारिंग है इसमें हम ऐसे डाल देते हैं फिर इसको ऐसे जो लकड़ी है उसमें मारना है थोड़ा इस तरह से मारना है देखिए यह आराम से भुश जाएगा तो दिखिए यह तो चला गया आप जो मैगनेट है उसको भी इसी तरह से अंदर डालना है अगर ऐसा करके डालोगे तो आपका जो मैगनेट है उसमें भी कोई खरुज नहीं आएगा और जो साफ्ट है वो भी नया वाला साफ्ट लागाओगे तो कुछ भी खरब नहीं होगा उसमें और जो ब्यारिंग है वो भी अच्छा रहेगा तो देखिए मैं जब भी लगाता हूँ ऐसे लगाता हूँ अगर ज्यादा टाइट हो तब मैं आपका जो यह जग पड़ा हुआ है उसका यूज करता हूँ अगर ज्यादा टाइट हो तो नहीं तो ऐसे घूज जाता यह देखिए यह जो ऐसे ही घुज गया तो मैं ज्यादा तर ऐसे इसको लगाता हूं तो यह साफ के नाप रहता है तो मैं पहले नाप ले लिया था दिखे यह जो इसमें से नाप लिया था तो दिखे यह बराबार घुज गया अंदर तो और नहीं खुसाना है तो दिखिए इसको मैं ठोक ठोक के कैसे अंदर गुशा दिया आप इस तरह से गुशा सकते हो या तो आप इसको दिखिए इस तरह से रखके उल्टा करके रखके फिर इस तरह से एक लकडी का टुकरा लेके इसके उपर आप ऐसे मार सकते हो या तो दिखिए ये जो एक आपक च्छेनी के टाइब दिख रहा है इसको सेफ्ट के उपर एक होल है वहां पे रखके आप हादोडे से मार सकते हो तो आपका जो मैगनेट है अराम से घुज जाएगा ये तीन चार तरीका आपको दिखा दिया मैं आप कैसे भी कर सकते हो लेकिन मैं ज्यादातार वैसा ठोक के खुषाता हो क्योंकि उसमें कुछ तकलिव नहीं होता है व्यारिंग का भी और मैगनेट का भी तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो तो इसी तरह का अच्छा अच्छा वीड़ों पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बगल में जो घंटी का बटने उसको निकलने के लिए इस तरह का हाइट्रोलिका भी यूज करता हो आपके पास अगर यह वाला जोक नहीं है तो आप ऐसा हाइट्रोलिका यूज कर सकते हो तो थैंक्स फूर वाच